वेलकम तो अलहादी फांदेशन स्कूल इन जुम्लों को आपस में मिलाना है और इसके बाद दी गए हाली जगा में इन जुम्लों को लिखने की माश्च करने है सबसे पहले आईए जुम्लों को पढ़ते हैं हाथी की दूम, जारा के पास, अली का तोता, मानो क्या, कहां है चोटी है, सोच रही है, एक गुड़िया है अब हमने दुरुस्त जुम्लों को मिला कर आगे दी गए हाली जगों में लिखना है पहला जुम्ला जिसको मिलाया गया है और यहां लिखा गया है हाथी की दूम, चोटी है हाथी की दूम, चोटी है अगला जो जुम्ला हम कमल करेंगे, वो है जारा के पास, एक गुड़िया है यहां पे लिखेंगे, हम दी गए हादी जगा में जुम्ले को लिखेंगे जारा के पास, एक गुड़िया है अगला जो जुम्ला मकमल करने के लिए हम इसको अली का तोता कहां है इस जुम्ले को मकमल करने के लिए इसके साथ कहां है लगाया अली का तोता अली का तोता कहा है इस जुम्ले में सवाल पूछा गया है इसलिए इसके आखर में सवाल गया निशान लगाया गया है मानो क्या सोच रही है इस जुम्ले में भी एक सवाल किया गया है इसलिए इसके आखर में सवाल या निशान लगाया गया है आपने भी जुम्लों को मदे नज़र रखते हुए दुरूस जुम्लों को मिलाना है आपस में और इनको लिखने के आगे मश्च करनी है सरगर्मी नमबर दो को देखिए दुरुस्त जुम्ले लिखिए दुरुस्त जुम्ले लिखिए यानि यहां पे आपको बेतर्तीब जुम्ले दिखाई दे रहे हैं आपने इनको दुरुस्त करके तर्तीब के साथ दी गए हाली जगों में लिखना है दो काट ये गोबी पहला जुम्रा है जो हमारे पास वो है दो काट ये गोबी इसको हम तर्तीब से लिखेंगे ये गोबी काट दो अगला जुम्रा देखिए खाना दे दो गोडे को खाना दे दो गोडे को इसको दुरूस लिखेंगे दुरूस जुम्रा लिखने के लिए सबसे पहले लिखेंगे गोडे को घोडे को खाना दे दो अगला जो जुम्रा है वो है गाड़ी हरी है मेरी गाड़ी हरी है मेरी यहाँ पे इसको दुरूस करके लिखेंगे मेरी गाड़ी हरी है मेरी गाड़ी हरी है जो आखरी जुमला है हमारे पास वो है काली है मेरी पैंसिल काली है मेरी पैंसिल इसको दुरूस करके लिखेंगे मेरी पैंसिल काली है आपने भी इसी तरह सरगर्मी नमबर दो को अपनी किताब के सफ़ा नमबर इकावन पे हल करना है यानि आपने बेतर्तीब जुम्लों को तर्तीब के साथ लिखके दी गई हाली जगों में आपने इन जुम्लों को लिखना है कापी में काम जुमले बनाईए यानि आपने इन इलफास के जुमले अपनी कापी में बनाने हैं तोता, छोटा, गुडिया, हाथी, खाना, घोड़ा और हरी इन इलफास के जुमले आपने अपनी कापी में बनाने हैं